हेलो स्टूडेंट्स, मैं आप लोग की तनुश्री मैम आपको हिंदी व्याकरण क्वेश्चन आंसर कराऊंगी। चलिए पहले आप एक हिंदी सिंगल लाइन की कॉपी ले लीजिए और क्या लिखना है, सबसे पहले आप क्लास वर्क लिखिए, पाठ एक और डेट लिखेंगे बाईस चार बीस बीस। प्रश्न है क, भाषा के कितने भेद होते हैं? उत्तर, भाषा के दो भेद होते हैं, मौखिक और लिखित। आप साफ साफ सही सही लिखेंगे। फिर से देखिए, भाषा के कितने भेद होते हैं? भाषा के दो भेद होते हैं, मौखिक और लिखित। ख, मातृभाषा किसे कहते हैं? उत्तर, जिस भाषा को बच्चा अपने परिवार या आसपास से सबसे पहले सहज रूप से सीखता है उसे मातृभाषा कहते हैं। फिर से उत्तर देखिए, जिस भाषा को बच्चा अपने परिवार या आसपास से सबसे पहले सहज रूप से सीखता है उसे मातृभाषा कहते हैं। ग, व्याकरण को कितने भागों में बांटा गया है? व्याकरण को कितने भागों में बांटा गया है? उत्तर, व्याकरण को तीन भागों में बांटा गया है, वर्ण विचार, शब्द विचार, वाक्य विचार। व्याकरण को तीन भागों में बांटा गया है, वर्ण विचार, शब्द विचार, वाक्य विचार। हम लोग अब करेंगे ख, क्वेश्चन नंबर ख का एक, उत्तर लिखिए। क, प्रश्न है, मौखिक और लिखित भाषा में क्या अंतर होता है? प्रश्न है, मौखिक और लिखित भाषा में क्या अंतर होता है? मौखिक भाषा द्वारा हम बोलकर और सुनकर अपने विचार व्यक्त करते हैं। मौखिक भाषा द्वारा हम बोलकर और सुनकर अपने विचार व्यक्त करते हैं। मौखिक भाषा का प्रयोग बातचीत, भाषण, वाद विवाद, रेडियो तथा टेलीविजन में किया जाता है। मौखिक भाषा का प्रयोग बातचीत, भाषण, वाद विवाद, रेडियो तथा टेलीविजन में किया जाता है। लिखित भाषा में हम अपने विचार लिखकर या पढ़कर व्यक्त करते हैं। लिखित भाषा में हम अपने विचार लिखकर या पढ़कर व्यक्त करते हैं। लिखित भाषा का प्रयोग पत्र, तार, पुस्तक, समाचार पत्र, पत्रिकाओं आदि में किया जाता है। लिखित भाषा का प्रयोग पत्र, तार, पुस्तक, समाचार पत्र, पत्रिकाओं आदि में किया जाता है। ख, लिपि किसे कहते हैं? उत्तर, मौखिक ध्वनियों को लिखकर प्रकट करने वाले चिन्हों को लिपि कहते हैं। एक बार फिर, मौखिक ध्वनियों को लिखकर प्रकट करने वाले चिन्हों को लिपि कहते हैं।
प्रश्न ग, व्याकरण की परिभाषा लिखिए। उत्तर, व्याकरण वह साधन है जो हमें किसी भाषा के नियमों की जानकारी देकर भाषा को बोलने, पढ़ने या लिखने का व्यवस्थित ज्ञान कराता है। व्याकरण वह साधन है जो हमें किसी भाषा के नियमों की जानकारी देकर भाषा को बोलने, पढ़ने या लिखने का व्यवस्थित ज्ञान कराता है। बच्चों, प्रश्न दो का उत्तर हम दिए गए रिक्त स्थान पे किताब में ही लिखेंगे। प्रश्न है, निम्नलिखित कामों में लिखित भाषा का प्रयोग हो रहा है या मौखिक भाषा का? क, नेताजी भाषण दे रहे हैं। भाषण बोलने का काम हो रहा है मौखिक। रूपिका अपनी सहेली से बात कर रही है। बात कर रही है बोलना, मौखिक। अनुज समाचार पत्र पढ़ रहा है। समाचार पत्र लिखा होता है, लिखित। सुहेल पत्र लिख रहा है, लिखने का काम हो रहा है, लिखित। श्रोता महात्मा जी का प्रवचन सुन रहे हैं, सुनना, सुन रहे हैं, मौखिक। आप यहाँ दिए गए रिक्त स्थान में ही उत्तर को लिखिए। अगला प्रश्न है ग, सोचने की बारी, भाषा कौशल। एक, भाषा और लिपि का मिलान कीजिए। एक तरफ भाषा लिखे हुए हैं और दूसरी तरफ लिपि, हमें इन दोनों को मिलाना है। हम लाइन से लाइन करके नहीं मिलाएंगे, हम क ख ग ऑप्शंस जो सही उत्तर है वो लिख देंगे। पंजाबी, अंग्रेजी, मराठी, कश्मीरी, रोमन, गुरुमुखी, फारसी, देवनागरी। पंजाबी, गुरुमुखी, हम यहाँ क लिखेंगे। अंग्रेजी, रोमन, ख लिखेंगे। मराठी, देवनागरी, ग लिख दीजिए। कश्मीरी, फारसी, घ लिखना है। तो हो गया बच्चों आपका ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दो, सही उत्तर चुनिए। क, इस भाषा की लिपि देवनागरी नहीं है। हिंदी, हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है। संस्कृत भाषा की लिपि भी देवनागरी है। कश्मीरी, हम लोगों ने देखा कश्मीरी की लिपि फारसी है, तो यहाँ हम सही चिन्ह लगाएंगे। ख, लिखित भाषा में विचारों का आदान प्रदान इस प्रकार किया जाता है, बोलकर नहीं, पढ़कर व लिखकर सही, आप यहाँ पे चिन्ह लगाइए, सुनकर तो बिल्कुल गलत है। ग, मौखिक भाषा के विचारों का आदान प्रदान इस प्रकार किया जाता है। एक, सुनकर व बोलकर सही, आप यहाँ पे टिक लगाइए, लिखकर पढ़कर नहीं है। घ, करने की बारी, रचनात्मक कौशल। भारत के अलग अलग राज्यों में अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं। संकेत की सहायता से नीचे दी गई वर्ग पहेली में भाषाओं के नाम लिखिए। तो यहाँ संकेत दिया हुआ है, हम इसे पढ़ेंगे और इस वर्ग पहेली को पूरा करेंगे। ऊपर से नीचे, चेन्नई की भाषा, आंध्र प्रदेश की भाषा, महाराष्ट्र की भाषा, बाएं से दाएं, केरल की भाषा, गुजरात की भाषा। ऊपर से नीचे हम देखेंगे, पहला है चेन्नई की भाषा।
त, ल, क्या होगा? तमिल। यहाँ आप लिख दीजिए मी, तमिल। दूसरा है आंध्र प्रदेश की भाषा, ते लिखा हुआ है, तीन अक्षर का है, तेलुगु। महाराष्ट्र की भाषा, आप यहाँ देखिए, यहाँ नीचे, ऊपर से नीचे की ओर, मराठी मराठी। फिर हम लिखेंगे बाएँ से दाएँ, चार नंबर, बाएँ से दाएँ, म ल लिखा हुआ है, पाँच अक्षर का होना है, मलयालम। और फिर गुजराती, यहाँ पे हमें दो मिल चुका है, दो लिखना है, गुजरात की भाषा गुजराती। तो इस तरह से हम लोगों ने वर्क पहेली पूरा कर लिया। तो।
बच्चों, आप पाठ को अच्छे से पढ़िए, लिख कर अभ्यास कीजिए और आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।